वोग फेशनिबल वाल्स पेश करते हैं मीटियर्स उलका वर्षा की सुन्दर्ता को दीवार की सुन्दर्ता बनाईए चलिए मीटियर्स एफेक्ट को दीवार पर सजा कर देखते हैं आवशक सामगरी बेज कोट हेलो मजिस्टिक इंटिरियर सिल्क बैलकनी शेड, टॉपकोट, वोग इफेक्टिक, पीकॉक स्क्रट आवशक साधन, वोग मीटियर्स टूल, रोलर, ट्रे टोल बनाने की प्रक्रिया मीटियर्स टूल बनाने के लिए हम प्लास्टिक स्क्रबर का इस्तिमाल कर सकते हैं इस इफेक्ट को बनाने के लिए एप्लिकेशन की विधी स्टेप वन, सतह प्रिपरेशन और बेस कोट प्राइमर पुट्टी और प्राइमर की मदद से सतह को पेंट के लिए तयार कर लीजिए बेस कोट के तौर पर हेलो मजेस्टिक इंटियर सिल्क के अपेक्षिट शेट के लिए दो कोट्स लगा लें जिसका डाइलूशन 25 प्रतिशत और कवरेज 140 से 160 स्क्वेर फीट पर लीटर हो अब बेस कोट को 3 से 4 घंटे सूखने के लिए छोड़ दें स्टेप 2 इफेक्ट क्रियेशन बेस कोट सूखने के 3 से 4 घंटों के बाद वोग टॉप कोट अपलाई कीजिए वोग मीटियर्स टूल को अच्छे से पकड़ कर दीवार पर जोड लगाते हुए टूल का इंप्रेशन बनाए और उसके बाद मीटियर्स टूल को टिफरेंट एंगल्स में ऐसे तिर्चा ड्रैग कीजिए कि वो एक दूसरे से कहीं टकराए नहीं और हर एक शूटिंग स्टार की अपनी अलग दिशा हो इससे एक अच्छा मीटियर या शूटिंग स्टार एफेक्ट बनेगा याद रहे वोग मीटियर टूल का सर्कुलर शेप ड्रैग होने के बाद अच्छी तरह से विजिबल हो पेंट का ज्यादा फैला अबना हो इस बात का खयाल रखें क्योंकि एफेक्ट की विजिबिलिटी ज्यादा महत्वपूर है सम्या अनुसार टूल को कपड़े से साफ करना ना भूले कवरेज वोग फैशनेबल वाल्स कवरेज सौ से 180 स्क्वेर फीट पर लीटर हर एक कोट के लिए अपने एस्ट्रोनॉमी की पसंद दीवार से जलकने दे और ज्यादा एफेक्ट्स एक्स्प्लोर करें